Hello everyone and welcome to zoology class. आज की इस ज़ूलॉजी क्लास में हम डिस्कस करेंगे DNAreplication, एक जनरल ओवरव्यू। तो सारे स्टेप्स ब्रॉडली हम इसमें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि डीएनए स्ट्रैंड जो है वो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, जिसमें दो स्ट्रैंड्स जो हैं एंटी पैरेलल हैं। एक जो है स्ट्रैंड थ्री प्राइम अगर है तो उसी दिशा में जो नेक्स्ट दूसरा स्ट्रैंड है वो फाइव प्राइम है। डीएनए रेप्लिकेट करने के लिए जगह जगह से रेप्लिकेशन फॉर्क्स या रेप्लिकेशन बबल्स बनते हैं और जो डॉटर स्ट्रैंड्स हैं और रेप्लिकेशन फॉर्क जो है बाई डायरेक्शनल ट्रेवल करता है, तो दोनों डायरेक्शन को जो है डॉटर स्ट्रैंड्स जो हैं वो बनते हैं। धीरे धीरे ये रेप्लिकेशन फॉर्क जो है बड़े होते जाते हैं, डॉटर स्ट्रैंड जो है बढ़ते जाते हैं और नतीजन ये डॉटर स्ट्रैंड आपस में जुड़ जाते हैं। एंड लास्टली जो हमें रिज़ल्ट मिलता है उसमें एक पेरेंटल स्ट्रैंड और एक नया डॉटर स्ट्रैंड बनता है। तो यहाँ पे ब्लू लाइंस आप देख सकते हैं पेरेंट स्ट्रैंड की, जिसको हम टेम्पलेट कहते हैं क्योंकि उसको देखकर डॉटर स्ट्रैंड बना है, उसको देखकर डॉटर स्ट्रैंड की कॉपी बनी है। इसलिए जो DNAreplication है ये कंजर्व, सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन कहलाती है। इस स्लाइड में हम सारे स्टेप्स देख सकते हैं। कंप्लीट DNAmachinery है, तो इस कंप्लीट DNAmachinery में हमें क्या-क्या चाहिए? एक पेरेंटल टेम्पलेट चाहिए और कुछ एंजाइम्स एंड प्रोटीन्स चाहिए। तो उनमें से एक एंजाइम है हेलिकेस एंजाइम, जो पेरेंटल स्ट्रैंड के हेलिक को, कॉइल्स को खोलता है, तो अनकॉइलिंग करता है। दूसरा प्रोटीन जो है, दूसरा एंजाइम जो है वो है single stranded DNA binding protein. ये जो खुला हुआ पेरेंटल स्ट्रैंड है उसको स्टेबलाइज करता है। तीसरा जो एंजाइम है वो है DNApolymerase three. In fact DNApolymerase तीन टाइप के होते हैं, DNApolymerase one, DNApolymerase two and DNApolymerase three. तो जो DNApolymerase थ्री है ये स्ट्रैंड को की लंबाई बढ़ाने का काम करता है। तो main forming, daughter forming strand DNApolymerase three है। DNApolymerase वन जो है ये, अ, अ, जो है, अ, फ्रेगमेंट, ओकाज़ाकी फ्रेगमेंट्स के जो गैप्स उनको फिल करने का काम करता है। तो इतना चेन बढ़ाने का काम नहीं करता, लेकिन गैप फिलिंग करता है। और DNApolymerase टू जो है वो रिपेयर का काम करता है। तो यहाँ पे mainly DNApolymerase three and DNApolymerase one के फंक्शन है। एंड एक एंजाइम है RNA polymerase, RNA primase, RNA primer, primer जोड़ने का काम करता है। और एक एंजाइम है लाइगेस एंजाइम, डीएनए लाइगेस, जो एंड टू एंड जोड़ने का काम करता है। तो सारे स्टेप्स इस तरह से हैं।
कि सबसे पहले फर्स्ट स्टेप हेलिकेस एंजाइम जो है वो कॉइल को खोलेगा। जब कॉइल को खोलेगा तो ऐसे में जो सिंगल कॉइल सिंगल स्ट्रैंड बन गया पेरेंट का, उसको स्टेबलाइज करने के लिए सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन उसके साथ जुड़ जाएंगे। थर्ड स्टेप जो है अब स्ट्रैंड बनाने का स्टेप है। तो स्ट्रैंड बनाने के लिए जो नए न्यूक्लियोटाइड हैं वो हमेशा ऐड होते हैं थ्री प्राइम एंड की तरफ, इसलिए एक पेरेंटल स्ट्रैंड जिसका सिरा थ्री प्राइम था उस उसको एंटी पैरेलल जो है five prime to three prime जो स्ट्रैंड बन रहा है ये कॉन्टीन्यूसली स्ट्रैंड बनेगा और ये कॉन्टीन्यूसली जो स्ट्रैंड बन रहा है इसको हम लीडिंग डॉटर स्ट्रैंड के नाम से जानते हैं। इसके दूसरी तरफ जो स्ट्रैंड बनता है, क्योंकि क्योंकि डीएनए न्यूक्लियोटाइड हमें हमेशा थ्री प्राइम एंड की तरफ जुड़ता है, तो ये स्ट्रैंड जैसे जैसे कॉइल खुलती जाएगी वैसे वैसे टुकड़ों में बनेगा और हर टुकड़े से पहले उसके ऊपर आरएनए प्राइमेस एंजाइम जो है आरएनए प्राइमर को लगाएगा, स्टार्ट करेगा, उसके ऊपर डीएनए के न्यूक्लियोटाइड जुड़ेंगे। तो ये हमेशा टुकड़ों में बनता है और इन टुकड़ों को, इन फ्रेगमेंट्स को हम कहते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स। और ये हमेशा डिसकॉन्टिन्यूसली बनता है, जैसे हेलिक्स खुल गया वैसे छो-, छोटा सा स्ट्रैंड इसका बन गया, फिर हेलिक्स खुल गया, फिर छोटा सा स्ट्रैंड इसका बन गया। तो क्योंकि ये स्ट्रैंड टुकड़ों में बन रहा है इसलिए इसको डिसकॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड हम कहते हैं, या लैगिंग स्ट्रैंड के लैगिंग पेरेंटल स्ट्रैंड, जो इसका पेरेंट स्ट्रैंड होता है वो लैगिंग स्ट्रैंड होता है। तो लैगिंग और लीडिंग मेनली हमने पेरेंट स्ट्रैंड को नाम दिए हैं और जो डॉटर स्ट्रैंड्स हैं उनको हमने कॉन्टिन्यूस और डिसकॉन्टिन्यूस नाम दिए हैं। तो आ, उसके बाद जो है जब हमारा कॉन्टिन्यूस और डिसकॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड्स बन जाएंगे तो अब डिसकॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड्स के जो आरएनए प्राइमर हैं वो निकलेंगे, स्टार्टर्स निकल जाएंगे और उन गैप को फिल करेगा DNAPolymerase वन। अब जो सिरे हैं, जो एंड टू एंड सिरे हैं, उनको जोड़ेगा डीएनए लाइगेज। इस एंजाइम, इस स्लाइड में आप जो है कंप्लीट समराइज़ कर सकते हैं पूरे छः स्टेप्स को। तो फर्स्ट स्टेप है इसमें डीएनए पेरेंट के हेलिक्स को खोलना, जो कि हेलिकेस का एंजाइम, एंजाइम का काम करता है। फिर जो सिंगल स्ट्रैंड्स बन गए उनको स्टेबलाइज करता है single stranded DNA binding protein. Third step है अब स्ट्रैंड बनने का काम है, तो ये लम स्ट्रैंड को, डॉटर स्ट्रैंड को लंबा जो करेगा वो करेगा DNAPolymerase थ्री। तो DNAPolymerase three three prime end की तरफ नए न्यूक्लियोटाइड जोड़ता चला जाएगा और इस तरह से स्ट्रैंड्स बनते जाएंगे। लेकिन उनमें से एक स्ट्रैंड कॉन्टीन्यूसली बन रहा है और दूसरा स्ट्रैंड जैसे जैसे हेलिक्स खुल रहा है वैसे वैसे टुकड़ों में बन रहा है। कॉन्टीन्यूस स्ट्रैंड जो है उस वो जिसको देखकर बनता है उसको हम लीडिंग पेरेंट टेम्पलेट स्ट्रैंड कहते हैं और जो डॉटर स्ट्रैंड है वो कॉन्टीन्यूस स्ट्रैंड कहलाता है।
जो स्ट्रैंड टुकड़ों में बन रहा है वो टुकड़े ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहलाते हैं और उस स्ट्रैंड को हम डिसकॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड कहते हैं और उसके जो पेरेंट स्ट्रैंड है वो लैगिंग टेम्पलेट स्ट्रैंड कहलाता है। नेक्स्ट स्टेप है आरएनए जो टुकड़े हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स हैं उनमें से आरएनए आरएनए प्राइमर स्टार्टर्स निकल जाएंगे और उन स्टार्टर्स का जो गैप है उसको फिल करेगा DNAPolymerase वन और एंड जोड़ेगा लास्ट में, ये लास्ट स्टेप है, और एंड जो जोड़ेगा वो डीएनए लाइगेज जोड़ेगा। तो इस तरह से जैसे जैसे हेलिक्स खुलता है उस डायरेक्शन को replication fork जो है वो मूव करता है। Thank you uh, for watching this show. If you have any question, please ask that in comments. Thank you so much.